नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको होम्योपैथी में एक बहुत ही शानदार मेडिसिन Hypericum के बारे में बताने वाला हूं। और Hypericum के वैसे तो होम्योपैथिक मटेरिया मेडिका में बहुत सारे सिम्टम्स दिए हुए हैं, परंतु बेसिकली कहा जाए तो इसे एक बेस्ट नर्व मेडिसिन माना जाता है। मतलब नर्व रिलेटेड जितने भी इशू होते हैं, चाहे आपकी बॉडी में कहीं पर भी नर्व रिलेटेड इशू हो रहा हो, उसे सॉल्व करने के लिए हम Hypericum का यूज करते हैं। जनरली आप देखेंगे तो क्लिनिकली मेरे अनुभव से हम केवल Hypericum को 200 और 1000 यानी कि 1M केवल इन दो पोटेंसी में ही यूज करते हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा दोस्तों इसका रिजल्ट देखा गया है Hypericum 200 पोटेंसी में। और जब कभी हमें ऐसा लगता है कि Hypericum 200 देने पर हमें आसान रूप रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है, तो वहां पर हम Hypericum का 1M पोटेंसी में यूज करते हैं। अब देखिए, आपने यदि होम्योपैथिक मटेरिया मेडिका पढ़कर आए होंगे तो वहां पर इसके बहुत सारे इस्तेमाल लिखे हुए हैं, परंतु मैं आपको केवल इसका मुख्य इस्तेमाल बताऊंगा। इसका मुख्य इस्तेमाल होता है दोस्तों नर्व को सही करने के लिए। देखिए, जब भी हमें कहीं पर चोट लगती है तो वहां पर मांसपेशियां प्रभावित होती है, वहां की हड्डियां प्रभावित होती है, सॉफ्ट टिश्यूज प्रभावित होते हैं और वहां का जो नर्व फाइबर्स होते हैं, उतरे क्षेत्र का जो स्नायु तंत्र होता है वो प्रभावित होता है। तो जब मांसपेशियों की चोट की बात आती है तो हम आर्निका, रस्टाक्स वगैरह मेडिसिन देते हैं। सॉफ्ट टिश्यूज के लिए हम रूटा का यूज करते हैं और हड्डियों के लिए सिम्फाइटम का, कैलकेरिया फास का यूज करते हैं। परंतु यदि वहां पर दोस्तों नर्व रिलेटेड आपको प्रॉब्लम हो रही हो, नर्व का पेन हो रहा हो, या आपको ऐसा लगता है कि नर्व से संबंधित जितने सिम्टम्स आते हैं उनमें से आपको कोई सिम्टम्स लग रहा हो चोट लगने के बाद या जनरली भी, तो उसे ठीक करने के लिए हम Hypericum का यूज करते हैं। वैसे इसी प्रकार से स्नायु संस्थान की गड़बड़ियों को ठीक करने के लिए लीडम पाल का भी यूज किया जाता है, परंतु दोनों में एक अंतर होगा, उस अंतर को भी मैं आपको बताऊंगा ताकि आप क्लिनिकली जब भी पेशेंट आए तो आसानी से ये तय कर सके कि मुझे लीडम पाल देना चाहिए या Hypericum. देखिए दोस्तों, एक उदाहरण से समझते हैं कि हमारे पास जैसे कई बार मरीज आया, हम थोड़ी देर के लिए लेते हैं कि किसी व्यक्ति को गाड़ी से गिरने पर घुटने में चोट लग गई। अब घुटने में चोट लगी, घाव हो गया, वो घाव कुछ दिनों के बाद भरा गया, वहां पर उसे घुटने के कारण जो थोड़ा मोड़ने में दिक्कत हुआ, धीरे धीरे वहां की मांसपेशियां मजबूत हुई, मोड़ना वोड़ना वगैरह सही हो गया, हड्डियों की चोट सही हो गई, दर्द सही हो गया। अब उसके बाद व्यक्ति ये शिकायत करता है कि उस चोट लगने के बाद से मुझे कभी-कभी ऐसा लगता है जैसे घुटने के पास से कोई बिजली सी चल रही हो, अचानक से एक बिजली का झटका लगता है और वो चला जाता है। तो ये जो अचानक दर्द आया और अचानक चला गया, ये दोस्तों nerve pain का एक उदाहरण होता है। इसके अलावा नर्व से रिलेटेड जो इश्यूज होते हैं वो आपने देखा होगा कि आपको झिनझिनाहट की अनुभूति होती है, या आपको कोई अंग जो है वहां पर सुन्न होने की अनुभूति होती है, या वहां पर जो डार्टिंग टाइप का पेन जो है बार बार होता रहता है। और सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिक लाइक पेन यानी कि दर्द अचानक आना अचानक चला जाना, ये नर्व पेन के बहुत बड़े उदाहरण है। न्यूराल्जिया के केसेस में भी ऐसा होता है, कई सारे लोगों को चेहरे में ऐसी अनुभूति होती है कि अचानक से कोई दर्द आया और अचानक चला गया, या शरीर में कहीं पर भी एक धागा सा दौड़ता हुआ लगना, एक बिजली का झटका सा लगना, जैसे कोई बिजली आई और चले गई, ये सब नर्व रिलेटेड इश्यूज होते हैं। एक और उदाहरण देते हैं तो कई सारे लोगों को जैसे साइटिका का दर्द होता है, तो साइटिका का दर्द कमर में चालू होता है दोस्तों, नीचे की तरफ जो नर्व गई हुई है साइटिका की, साइटिक नर्व, वहां पर दोस्तों ये होता है कि कई लोगों को दर्द होता है, बिजली के जैसा अनुभव होता है, कई लोगों को एकदम बर्निंग सेंसेशन होता है, और धीरे धीरे कुछ लोगों को ऐसा लगता है जैसे वहां पर झिनझिनी सी महसूस हो रही है। कुछ लोगों को सुन्नपन आ जाता है, पांव धीरे धीरे कमजोर होने लगता है, क्योंकि जब नर्व कमजोर होती है दोस्तों तो पूरा का पूरा एरिया ही फिर धीरे धीरे शिथिल होने लगता है। नर्व पेन के और बड़े बड़े उदाहरण कुछ ऐसे हैं कि जब भी किसी व्यक्ति को कोई भी नुकीली चीज चुभती है तो दोस्तों वो अंदर तक जाती है और वहां के जो नर्व फाइबर्स होते हैं, जो स्नायु तंत्र होते हैं, जो तंत्रिकाएं छोटी होती होती है, उन्हें नष्ट कर दी जाती है, जिसके कारण दोस्तों आपको असहनीय दर्द होता है। और इस प्रकार का दर्द देखने में आता है जब कोई महिला सिलाई करती है और उसे सिलाई करते हुए सुई अंदर तक चुभ गई हो, या आपने कभी नाखून काटे हो तो आपने ये गौर किया होगा कि जब नाखून थोड़ा सा ज्यादा कट जाता है तो अचानक जो दर्द होता है, बहुत ही आ, मतलब अनुभूति अलग टाइप की होती है। ये सब के सब नर्व रिलेटेड इशू होते हैं और इन्हें सॉल्व करने के लिए दोस्तों हम Hypericum का यूज करते हैं। अब आप कहेंगे कि इसीलिए तो हम लीडम पाल भी यूज कर रहे थे। तो दोस्तों जब भी तंत्रिका सिस्टम में कोई गड़बड़ी होती है तो शुरुआती अवस्था में हम लीडम पाल का यूज करते हैं, परंतु यदि वो नर्व रिलेटेड इशू लगातार बना रहता है लंबे समय तक तो वहां पर फिर उसे सॉल्व करने के लिए हम Hypericum का यूज करते हैं। आप सोए हैं रात में, आपने नोटिस किया होगा, कई सारे लोग जो ग्रामीण क्षेत्रों में रहते होंगे या थोड़े छोटे शहरों में रहते होंगे, उन्होंने ये नोटिस किया होगा जो जमीन पर जिनका घर होता है नीचे सोते बिस्तर बिछाकर, कई बार रात में यदि कोई चूहा काटा है तो उसका दांत पाँव के अंगूठे में या एड़ी में अंदर तक जाते हैं और फिर वो जो दर्द है उसके दांत का जो उसने काटा है दोस्तों, वो दर्द महीनों तक बना रहता है। नॉर्मली क्या होगा, आपको कोई दर्द होगा, कोई छोटा मोटा किसी ने काटा तो एक दिन दो दिन तीन दिन में ठीक हो जाएगा, परंतु ये जो दर्द होता है ये कई दिनों तक बना रहता है। आप चल रहे चलते चलते आपके पाँव में कोई कील चुभ गई तो वो जो कील के अंदर चुभने के बाद जो दर्द होगा दोस्तों, चूंकि वहां का जो नर्व फाइबर्स है वो नष्ट हुए, इसलिए वो दर्द महीनों तक बना रहेगा। हालांकि जब चुभी थी तब ज़्यादा था, फिर वो धीरे धीरे कम हो गया होगा। तो ये जो लगातार लंबे समय तक बना हुआ दर्द है, इसे खत्म करने के लिए Hypericum का यूज करते हैं। Hypericum का एक और महत्वपूर्ण यूज होता है दोस्तों, यदि कोई व्यक्ति बाथरूम में स्लिप हुआ, पीछे कमर के बल गिरा और सबसे नीचे रीढ़ की हड्डी जो होती है कोकिक्स, जो आप पीछे टच करेंगे थोड़ा सा उठा हुआ आपको लगता है, तो उस हड्डी में दर्द चालू होता है, वहां पर नर्व से रिलेटेड इश्यूज आते हैं और फिर वो धीरे धीरे नीचे की तरफ बढ़ते जाते हैं और फिर आगे जाकर के दोस्तों एक पाँव को पूरी तरह से अपनी चपेट में लेते हैं, दोनों पाँव को वहां पर वही सब सुन्नपन होना, नंबनेस हो जाना या टिंगलिंग सेंसेशन आना, धीरे धीरे पाँव में कमजोरी आते जाना, ये सबको भी दोस्तों Hypericum जो है वो ठीक करने का काम करता है। इसलिए आपने देखा होगा कि हमने दोस्तों रीढ़ की हड्डी पर दो वीडियो बनाए हैं, एक मनोज कुमार का स्लिप डिस्क फार्मूला, उसमें आपने देखा होगा कि उन्होंने Hypericum को 200 पोटेंसी में मिलाया है या वन, वन एम पोटेंसी में मिलाया है, या दूसरा आपने यदि हमारा भी खुद का दोस्तों साइटिका से रिलेटेड वीडियो देखा होगा तो वहां पर भी हम arnica, rhus tox, symphytum, ruta, hypericum इनका यूज करते हैं। तो Hypericum नर्व रिलेटेड सभी प्रकार के इश्यूज को सॉल्व करने के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। तो कभी भी आप याद रखिए, जगह से मतलब नहीं है, यदि रीढ़ की हड्डी में चोट लगी है या कोई दिक्कत आई है और उसके बाद नर्व रिलेटेड इशू हो रहा है, Hypericum का यूज करते हैं। यदि घुटने में चोट आई है, आसपास की नर्व में कोई दिक्कत है, हम यूज करेंगे Hypericum का। कोई चीज गड़ गई है, चुभ गई है, फांस चुभ गई है, नाखून काटते समय ज्यादा कट गया है, मतलब कहीं पर भी यदि नर्व अफेक्ट हो रही है और उसके सिम्टम्स आ रहे हैं तो उसे सॉल्व करने के लिए, उन सिम्टम्स से राहत पाने के लिए हम दोस्तों Hypericum का यूज करेंगे। Hypericum को हम जनरली दोस्तों याद रखिएगा 200 पोटेंसी में देंगे। 200 पोटेंसी में 4 से 5 बूंद सुबह दोपहर रात दिन में 3 बार जीभ पर सीधे डालेंगे यदि आप Hypericum अकेली दे रहे हैं तो। यदि आपको लगता है कि हम इसके साथ arnica, rhus tox, ruta, symphytum, bellis पर या दूसरी मेडिसिन आप दे रहे हैं और आप कॉम्बिनेशन बनाकर देना चाहें तो आप दूसरी मेडिसिन के साथ मिला करके भी इसे 5 से 6 बूंद दिन में 3 बार दे सकते हैं। जो मिक्सचर बना है उसकी बात कर रहा हूं मैं। तो जनरली आपको Hypericum 200 पोटेंसी में सुबह दोपहर रात दिन में 3 बार यूज करना है, 4 से 5 बूंद। डायरेक्ट जीभ पर भी डाल सकते हैं या एक चम्मच पानी में मिलाकर भी पी सकते हैं। परंतु यदि मान लेते हैं कि आपको Hypericum 200 कुछ दिनों तक लेने के बाद कोई भी चेंज नहीं दिख रहा है या आपका दर्द असहनीय और आपको तुरंत ही फास्ट रिजल्ट चाहिए तो वहां पर आपको Hypericum 1000 या दूसरी भाषा में कहें तो Hypericum 1M पोटेंसी में दोस्तों आपको 4 से 5 बूंद सुबह दोपहर रात दिन में 3 बार देना है। यदि नर्व का पेन बहुत ज़्यादा सीवियर है, बहुत ज़्यादा तेज है तो आप इसको हर आधे घंटे में भी यूज़ कर सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, जहां पर भी आपको नर्व का इशू लग रहा है, sunnpan आना, झिनझिनाहट होना या उस जगह से नर्व की दोस्तों क्षति होने के कारण वो जगह धीरे धीरे कमजोर होते जाना, उसकी पावर खत्म होते जाना। कई लोगों को कंधे का दर्द होता है, कंधे का दर्द जनरली आप देखेंगे तो आर्निका, रस्टाक्स, रूटा, सेंगुनेरिया या फेरममेट इन सबसे ठीक हो जाता है। पर यदि कोई व्यक्ति बोलता है कि कंधे का दर्द तो ठीक हो गया पर उसके बाद जो मेरे हाथों में ताकत आना चाहिए था, पहले से मैं ठीक हूं परंतु जो ताकत आना चाहिए था वो पूरी तरह से वापस नहीं आ पाई, तो फिर हम इस पूरे नर्वस सिस्टम को सही करने के लिए, यहाँ के पूरे नर्व को वापस मजबूती प्रदान करने के लिए दोस्तों Hypericum का यूज करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया किसी को चोट लगी घुटने की, घुटना कमजोर हो गया, लिगामेंट वगैरह सारी दिक्कतें होने के बाद उन सबका इलाज हो गया, सारी चीजें सही हो गई, पर फिर भी व्यक्ति बोलता है कि अभी भी मुझे घुटनों में पहले जैसी ताकत महसूस नहीं होती, फिर हम देंगे दोस्तों Hypericum.
तो ये बात अपने दिमाग में बिठा लीजिए कि नर्व जहां पर भी प्रभावित हो रही है उनमें वापस यदि जान डालना है, वापस ताकत डालना है तो Hypericum का यूज करेंगे। इसका एक और महत्वपूर्ण लक्षण ये होता है कि जहां भी कहीं नर्व की प्रॉब्लम हुई तो वहां से यदि दर्द धीरे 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 आगे की तरफ बढ़ता जाए, जैसे मान लीजिए किसी के उंगली में दोस्तों सुई चुभ गई है, सुई चुभने के बाद यहाँ पर दर्द हो रहा है, पर कुछ दिनों के बाद उसे ऐसा लगता है कि पहले बस इतनी जगह में दर्द होता था, अब ये पूरी उंगलियों में दर्द हो रहा है, उंगलियों के बाद ये पूरी हथेली में दर्द होना शुरू हो गया। तो इन सभी चीज़ों के लिए आप यूज़ करेंगे Hypericum. कई लोग कलाई का दर्द लेकर के आते हैं, कई सारे आर्थोपेडिक सर्जन्स को दिखा देते हैं, पर वो दर्द जो होता है यहाँ की झिनझिनाहट, हाथों में बने रहना या हाथों में ताकत नहीं रहना, इन सब के लिए सारे उपाय करने के बाद पता चलता है कोई राहत नहीं मिली, क्योंकि डॉक्टर लोग कैल्शियम की टेबलेट वगैरह देते रहते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व देते रहते हैं, परंतु वहां पर दोस्तों यदि हम विटामिन बी ट्वेल्व यदि व्यक्ति ले रहा है, आर्थोपेडिक सर्जन की सलाह से लेता रहे, हम देते हैं एवेना सटाइवा और साथ में Hypericum 200 पोटेंसी में, तो ये ताकत भी वापस आ जाती है, झिनझिनाहट भी दूर हो जाती है, हाथ वापस से मजबूत हो जाता है। तो इस प्रकार से सभी नर्व रिलेटेड इश्यूज के लिए आप दूसरी मेडिसिन भी दीजिए, एवेना सटाइवा का मदर टिंचर दीजिए, लीडम पाल दीजिए। कई बार ऑपरेशन के दौरान जो नुकीले औजार होते हैं उनसे यदि जख्म बन गए हो या उनसे यदि कोई नर्व की काट छांट हो गई हो तो उसे ठीक करने के लिए होम्योपैथी में स्टेफिसेग्रिया का यूज किया जाता है, परंतु आप उसके साथ Hypericum भी यूज करेंगे तो बहुत ही जल्दी आपको बहुत शानदार, बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो बहुत पावरफुल मेडिसिन है Hypericum. इसका एक और मैं आपको शानदार उपयोग बताता हूं, आप यूज करके देखिएगा। Hypericum 1M को पाइल्स का जो पेन होता है, जो असहनीय दर्द होता है, वहां पर यूज कीजिएगा, पर अकेला नहीं, दूसरी जो मेडिसिन होती है उसको मिला करके। तो दूसरी कई सारी मेडिसिन होती है जो आप सिम्टम्स के आधार पर देते हैं, तो वहां पर आप Hypericum 1M potency में यूज कीजिएगा और दिन में 3 से 4 बार 4-4 बूंद, आप देखिएगा कितनी जल्दी मरीज को आराम मिलता है। इसके अलावा दोस्तों एक और यूज है, पर वो भी बहुत कम होता है। ये दोस्तों व्यक्ति को डिप्रेशन से राहत दिलाने के लिए भी Hypericum का यूज होता है, मतलब ब्रेन का जो नर्वस सिस्टम है उसे मजबूत बनाने के लिए भी यूज होता है। हालांकि ये यूज जो है रेयर है, मोस्टली तो दोस्तों किसी प्रकार की चोट लगने के बाद यदि नर्व संबंधित इश्यू आ रहे हैं तो वहां पर Hypericum बहुत ही शानदार काम करती है। आप आजमाइए और वीडियो के नीचे जरूर बताइएगा। तो उम्मीद करूंगा आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।